तो मुख्या मंत्री पुपेश बगेल ने पिरहिद बोर्विल ऑपरेशन में रिपोर्टिंग करने वाले 60 पत्रकारों को श्रमवीर समान से समाइद किया है दरसे जांजगेट चापाज जिले के ग्राम पहरिद में बोर्वेल में गिरे राहुल रेश्क्यू ऑपरेशन के तौरान रिकॉर्ड एक सो पांच घंटे तक पत्रकारों ने जीवन कवरेज किया था कारिकराम का आयोजिन भारते श्रमजीवी पत्रकार संकी 36 गड़ एकाई द्वारा किया गया है मुख्यवंतरि वुपेश बगिन ने कहा कि संगर्स के बहुत से साथ ही यहां उपस्ती थे एक दौर था जब टेबल नहीं उसकी चरचा होती थी और ग्रामिट पत्रकारीता की बात होती थी अब एलक्रोनिक मीडिया के आजाने पर घटना स्थर पर जाना होता है उन्होंने कहा कि पत्रकारों का जीवन कठिन है एक जुनून होता है पत्रकारों में उससे भी कठिन इसमें इस्थापित होना पत्रकारों में एक संभावना होती है कि फिर वो और कुछ नहीं कर सकते जीवन भर कलन नहीं छोड़ता इस कारिकर्म के दुरान मुख्यमंद्री वुपेश बगेल ने पत्रकारों के लिए बीमा और उनकी सुरक्षा के लिए कानून लागुक करने की विवस्ताय किये हैं एक ऐसा कार जिसमी सासन प्रसासन के साथ पूरे पत्रकार एक सो नौ घंटे तक रिपोर्टिंग करते रहे बिना इस बात की चिंता किये कि भोजन किया है कि नहीं किया उसे सुनी की विवस्ताय क्या होगी और उसके बावज़ूद भी लगाता रिपोर्टिंग करते रहे राहू साहू जो वो रुवेल में फसा सा उसको निकालने में पल पल की खबर हमारे पत्रकार साथियों ने चाहे प्रिंट मीडिया को एक्टानिक मीडिया को चाहे वेब पोर्टल को सब लोगों ने बड़ी मेहनत किया और सकारात्मक रिपोर्टिंग की और सकुसल राहूल साहू अपने मादा पितक पास पहुचा है और इसे रिपोर्टिंग में जिन साथियों ने जिन पतकार साथियों ने कैमरा मेन ने वहाँ राकर